बात करेंगे खबरों की। खबर फास्ट द्वारा हाल ही में किए गए रियल एस्टेट समिट अवार्ड में गांव बायखेड़ा तेथड़ के सरपंच श्यामवीर अवाना को सम्मानित किया गया। आपको बता दें कि सरपंच श्यामवीर को कई मुख्य जिम्मेदारियां दी गई हैं। वहीं मुखिया होने के नाते श्यामवीर अवाना महत्वपूर्ण भूमिका भी अदा कर रहे हैं। हमारे संवाददाता Suraj Duhan ने श्यामवीर अवाना से बातचीत की, आइए सुनाते हैं क्या कुछ कहना है उनका।
एक छोटे से गांव का जो मुखिया होता है और गांव वाले ये सोचते हैं कि हमारा मुखिया हमारे गांव में विकास करे। हरियाणा में छः हज़ार सैंतीस के करीब पंचायतें हैं, लेकिन एक गुरुग्राम में ऐसी पंचायत, ऐसा गांव और ऐसा मुखिया जो ना कि विकास भी करवाया है, साथ में एक निजी कोच से, अपने निजी कोच से गांव में रास्ते खुलवाए। गांव बाई बायखेड़ा तेथड़ गांव के सरपंच श्यामवीर अवाना, जो कि गांव के मुखिया होने के नाते गांव में विकास तो करवाए, लेकिन गांव का जो बत्तीस साल से रास्ता जो बंद था, एक चालीस साल का जो रास्ता बंद था, उस रास्ते को खुलवाने का जो कार्य किया है वो बहुत ही सराहनीय कदम है। श्यामवीर अवाना बात करते हैं, सबसे पहले आपसे मुबारकबाद देना चाहेंगे कि आपको जो सम्मान दिया गया जेपी दलाल ने, कृषि मंत्री ने, कैसा महसूस किया आपने जब आपका नाम लिया गया कि बायखेड़ा तेथड़ के सरपंच श्यामवीर अवाना?
एक्चुअली क्या है, उसको हमें बहुत अच्छा लगा और बहुत हमने उत्साहित महसूस किया कि भाई जो ईमानदारी और मेहनत से काम करता है वो इंसान, अगर उसको समय समय पर उत्साहित करते रहना चाहिए। और जैसे कि अवार्ड वगैरह का जो फंक्शन किया था, अवार्ड दिया गया, तो वो बहुत ही अच्छा लगा कि इंसान का उत्साह बढ़ता रहता है और वो मेहनत और ईमानदारी से आगे भी बढ़ चढ़ के काम करता रहता है।
सरपंच साहब, कुछ गांव में ग्राम पंचायत की आमदनी नहीं होती और साथ में ग्रांट, गवर्नमेंट की ग्रांट भी कमाती हैं, लेकिन जो आपने सराहनीय कदम किया, एक काम किया है कि आपने निजी कोष से रास्ता खरीद कर गांव डोनेट किया है, तो पहले कितने सालों से वो समस्या थी और क्या सोचा आपने पहले आप ये काम करेंगे?
हमारे ग्राम पंचायत बायखेड़ा तेथड़ में ये बायखेड़ा ग्राम का एक रास्ता था, एक एकड़ का रास्ता था वो, और वो फिरनी के फिरनी में लगता था वो रास्ता, तो वो रास्ता कम से कम बत्तीस साल से बंद था। और हमारा ये अपना दृढ़ संकल्प था कि चाहे हम निजी कोष से करें या पंचायत फंड से करें, वो रास्ता हमने निकालना है। पंचायत फंड से अगर अवेलेबल नहीं हो पाया तो हमने अपने निजी कोष से ज़मींदार से बैठ के बात करी, एक कमेटी बनाई और कमेटी के अनुसार उस काम को अंजाम दिया और उस रास्ते को ख़रीद के हमने एक एकड़ के रास्ते को पंचायत के नाम डोनेट कर दिया।
जी बिल्कुल, एक तारीफ के काबिल है श्यामवीर अवाना। अगर ऐसा सरपंच हर एक गांव में हो तो गांव की तस्वीर बदल सकती है। खबर फास्ट भी इनको सलाम करता है कि एक गांव के मुखिया होने के नाते अपनी जेब से पैसा लगाकर अगर गांव वाले को रास्ता दिया जाए तो शायद ऐसे सरपंच पूरे हरियाणा में हर गांव में हो तो गांव की तस्वीर बदल सकती है। कैमरामैन अनिल कुमार के साथ मैं Suraj Duhan, खबर फास्ट, गुरुग्राम।